हाय एवरीवन, मैं सतीश कुमार और स्वागत है फिर से अपने यूट्यूब channel Aaj Ka Demo में। आज हम आपके लिए Demo करने वाले हैं Samsung के 363 लीटर के convertible 5 in 1 refrigerator की, जो कि मेरे पास अभी डार्क ग्रे कलर के अंदर अवेलेबल है। तो कैसे है इसके फीचर, Samsung ने इसके अंदर क्या क्या नया दिया है, हर एक चीज़ की हम बात करेंगे। इस फ्रिज का जो Purchase Link है वो भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। प्राइस की हम लास्ट में बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और कमेंट्स में बताएं आपको वीडियोस कैसे लगते हैं। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसकी फर्स्ट लुक के साथ। तो स्टार्ट करते हैं इसके डिज़ाइन से। डिज़ाइन की अगर हम बात करें तो सामने से जो मेन डोर है इसका वो ग्रे फिनिश के साथ आता है, जिसके ऊपर आपको हल्के हल्के रेशे भी मिल जाएंगे, जो कि देखने में काफ़ी प्रीमियम लगते हैं। साइडों से ये पूरा लेदर कोटिंग के साथ आता है, कहीं से भी कोई स्क्रैचेस वगैरह नहीं डलने वाले हैं। सामने की तरफ यहाँ पे आपको इसकी स्टार रेटिंग मिल जाती है, जहाँ पे इसके Model नंबर वगैरह मेंशन है। जैसे कि यहाँ पे Model नंबर है इसका RT39C553EBX oblique H L oblique दो हज़ार चौबीस। दो हज़ार चौबीस का बिल्कुल लेटेस्ट Model है, जिसका टोटल वॉल्यूम है 363 लीटर्स। एनुअल पावर कंजम्पशन है इसकी 245 litre unit per year. 3 star rating के साथ ये refrigerator आता है। और सामने की तरफ यहाँ पे आपको मिलने वाली है इसकी कंट्रोल पैनल, जहाँ से आप इसके refrigerator को पूरा कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको तीन अलग-अलग बटन्स मिल जाते हैं, जिनकी हम आगे डिटेल में बात करेंगे। Refrigerator के अगर अंदर चलें तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा साइज़ देखने को मिलने वाला है, चाहे वो इसका डोर के अंदर स्पेस हो या फिर वो मेन बॉडी के अंदर स्पेस हो। यहाँ पे आपका ये पूरा फ्रीज़र वाला बॉक्स है इसका, जिसके अंदर आपको यहाँ पे एक आइस कूल पैड भी मिलने वाला है, जिसको आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, जिससे यहाँ पे डबल शेल्फ बन जाएगी। और पीछे की तरफ आपको ट्विन कूलिंग की ब्रांडिंग मिलेगी, जिसकी हम आगे बात करेंगे ये होती क्या है। उसके बाद नीचे की तरफ आपको कुछ इस तरह का स्पेस मिलने वाला है, जहाँ पे आपको बड़ा सा वेजिटेबल बॉक्स मिल जाता है इस तरह का। यहीं पे आपको रखा हुआ मिलेगा आइस क्यूब वाला बॉक्स, जिसको आप निकाल के यहाँ पे रख सकते हैं ज़रूरत हो अगर तो। उसके बाद शेल्फें आपको यहाँ पे तीन मिलने वाली है, एक, दो और ये तीन, तीन आपको टफन ग्लास शेल्फें मिलने वाली है। ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको एक फ्रेश रूम मिल जाता है, जिसके अंदर आप मीट, फिश या फिर कुछ और आपने नॉनवेज वगैरह रखना है जिसको फ्रोज़न की तरह रखना होता है, तो वो आप यहाँ पे इस स्पेस के अंदर रख सकते हैं। साइड में अगर डोर की बात करें तो यहाँ पे भी बोतल गार्ड्स जो दिए गए हैं वो काफ़ी अच्छी और प्रीमियम क्वालिटी के दिए गए हैं, जहाँ पे आप दो लीटर की बोतलों को यहाँ पे आराम से रख सकते हो। ऊपर की तरफ यहाँ पे आप इसके अंदर अंडे, टमाटर वगैरह रख सकते हो और इसको भी आप शिफ्ट कर सकते हो। अगर आपको इसको ऊपर शिफ्ट करना है तो यहाँ से निकाल के यहाँ पे ऊपर शिफ्ट कर सकते हो। ऊपर भी आप हल्का फुल्का सामान रख सकते हो। तो कुछ कुल इस तरह का आपको इसके अंदर स्पेस और डिज़ाइन Samsung के इस RT39 series के अंदर मिल जाता है। डिज़ाइन के बाद अब हम बात करते हैं इसके अंदर मिलने वाले सारे फीचर्स की। फीचर्स की बात करें तो इसका मेन और सबसे हाईलाइटेड फीचर है convertible five in one with twin cooling plus. सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि twin cooling plus technology होती क्या है। इसके अंदर नॉर्मली refrigerator के अंदर क्या होता है, एक ही इवेपोरेटर लगा होता है, यानी कि कूलिंग एवेपोरेटर जो कि ऊपर की तरफ लगा होता है और पीछे एक फैन लगा होता है, जिसकी वजह से ऊपर की जो कूलिंग होती है फ्रीज़र की वो नीचे फ्रिज के अंदर मूव करती है। बट इसके अंदर ट्विन कूलिंग दिया गया है, यानी कि दो अलग-अलग इवेपोरेटर दिए गए हैं, जो कि ऊपर फ्रीज़र का अलग इवेपोरेटर है और नीचे फ्रिज का अलग इवेपोरेटर है। दोनों का फैन भी बिल्कुल अलग है, जिसकी वजह से ना तो मॉइस्चर ऊपर से नीचे मूव करता है, ना ही मिक्सिंग होगी, और जिसकी वजह से आप इसको अलग-अलग पांच तरीकों से कंट्रोल कर सकते हो, जिसको हम कहते हैं Convertible 5 in 1। वो पांच तरीके कौन-कौन से हैं, आइए बात करते हैं। सबसे पहले इसके अंदर आता है आपका नॉर्मल मोड, जहाँ के जिसपे आपका जो फ्रीज़र है वो फ्रीज़र की तरह ही काम करता है और जो आपका फ्रिज है वो आपका नॉर्मल एक फ्रिज की तरह ही काम करता है। जहाँ पे जो इसका एक कंट्रोल पैनल है, इसके अंदर जो लेफ्ट वाला पोर्शन है उसके अंदर आपके लाइट रहेगी माइनस फिफ्टीन से लेके माइनस ट्वेंटी थ्री तक कहीं भी लाइट रहेगी। और जब आपका फ्रिज भी ऑन होगा उस टाइम सेवन डिग्री से लेके फ्रिज वाली साइड यानी कि राइट की तरफ एक से सात तक कहीं भी लाइट आपको ऑन मिलेगी। उस टाइम आपका फ्रीज़र और फ्रिज दोनों ऑन रहेंगे। दूसरा मोड इसके अंदर आता है एक्स्ट्रा फ्रिज मोड, जिसके अंदर आप फ्रीज़र को कन्वर्ट करके फ्रिज की तरह ही यूज़ कर सकते हो, यानी कि आपको एक इस साइज़ का एक्स्ट्रा फ्रिज भी मिल जाएगा। उसके लिए करना क्या होता है, इसके बीच में जो सेंटर वाला बटन है वो है फ्रीज़र कन्वर्ट का। इसको तीन सेकंड के लिए आपने प्रेस करना है, लाइट इस साइड से हट जाएगी और यहाँ पे फ्रिज में आ जाएगी। इस साइड से हट जाएगी, फ्रिज में रहेगी और यहाँ पे भी किसी ना किसी टेम्परेचर पे रहेगी। इसका मतलब ये है कि उसका जो फ्रीज़र है वो कन्वर्ट होकर फ्रिज बन चुका है और जो फ्रिज है वो तो है ही है, यानी कि आपको एक इस साइज़ का एक्स्ट्रा फ्रिज मिलने वाला है।
तीसरा है इसके अंदर सीजनल मोड, जहाँ पे अगर सर्दियाँ हैं और आइस की आपको ज़रूरत नहीं है, यानी कि फ्रीज़र की ज़रूरत नहीं है, तब आपका इसको फ्रीज़र है उसको आप ऑफ कर सकते हैं और नीचे का जो फ्रिज है उसको आप ऑन रख सकते हैं। ऑफ का मतलब ये नहीं है कि वो कम्प्लीटली ऑफ है, इसके अंदर रहेगा क्या, 15 डिग्री टेम्परेचर फिर भी ऑफ होने के बाद मेंटेन रहता है ताकि उसके अंदर कोई स्मेल ना हो। इसके लिए आपने करना क्या है, दोबारा से आपने ये जो फ्रीज़र कन्वर्ट वाला सेंटर वाला बटन है इसको तीन सेकंड के लिए दोबारा से प्रेस करना है और लाइट आपकी फ्रिज से हटके ऑफ पे आ जाएगी। इसका मतलब आपका फ्रीज़र ऑफ हो चुका है और लाइट इस साइड किसी भी एक टेम्परेचर पे रहेगी, यानी कि फ्रिज आपका ऑन है और फ्रीज़र ऑफ है। चौथा मोड इसके अंदर आपको मिलता है वेकेशन मोड, जहाँ पे अगर आपकी पूरी फैमिली कहीं बाहर है, घर पे कोई भी नहीं है, जस्ट आपके फ्रोज़न आइटम घर के अंदर रखे हुए हैं, तब आप इसके फ्रीज़र को ऑन रख सकते हैं और जो फ्रिज है उसको ऑफ रख सकते हैं। सेम कंडीशन इसमें भी रहेगी, कंप्लीटली ऑफ नहीं होगा। 15 डिग्री टेम्परेचर आपका फ्रिज के अंदर मेंटेन रहेगा ताकि स्मेल ना हो। इसके लिए करना क्या है आपको वेकेशन मोड को ऑन करने के लिए, यहाँ पे आपको जो राइट की तरफ फ्रिज वाला बटन है इसको प्रेस करके ये अम्ब्रेला बना हुआ है, यहाँ पे लाइट को ले आना है और जो आपका फ्रीज़र है उसकी लाइट को 23 से माइनस फिफ्टीन यहाँ पे कहीं भी रहेगी और यहाँ वाली लाइट हटके इस अम्ब्रेला पे आ जाएगी। इस टाइम आपका फ्रिज ऑफ हो जाएगा और जो फ्रीज़र है वो आपका ऑन रहेगा। लास्ट फाइनल मोड है इसके अंदर आपका होम अलोन मोड। घर पे जब आप अकेले होते हैं, बड़े फ्रिज की ज़रूरत नहीं है, आपको जस्ट एक छोटा सा स्पेस चाहिए फ्रिज का, तब आपके इसके फ्रिज को ऑफ रहने दें और इसका जो फ्रीज़र है सेम जैसे शुरू में हमने कन्वर्ट किया था एक्स्ट्रा फ्रिज के लिए, उसी तरीके से आप इसके फ्रिज को फ्रीज़र को कन्वर्ट करके एक छोटा सा मिनी फ्रिज बना सकते हैं। तो ये है पांच तरीके जिनसे आप इस रेफ्रिजरेटर को Convertible 5 in 1 बना सकते हैं। इसी के साथ कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स फीचर्स की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आपको मैक्सिमम 15 दिन तक की फ्रेशनेस मिल जाती है। मॉइस्चर वगैरह आपका हंड्रेड सेवेंटी परसेंट तक मेंटेन रहता है, वो भी आपकी twin cooling plus technology की वजह से। साथ ही इसके अंदर डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर है तो वाइब्रेशंस वगैरह भी काफ़ी कम होती है, जिसकी वजह से आप इसको सिंगल बैटरी के इन्वर्टर पे भी चला सकते हो। दो सी एफ एल से भी कम लाइट ये इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। और साथ ही इसके ऊपर जो आपको वारंटी मिलने वाली है वो है एक साल की कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और 20 साल आपको इसके डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर की वारंटी भी मिलने वाली है। थ्री स्टार रेटिंग के साथ आता है ये रेफ्रिजरेटर, जिसकी जो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है वो है 245 यूनिट पर ईयर, यानी कि 24 घंटे में लगभग एक यूनिट के आसपास ये इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। उसके बाद अंदर की तरफ आपको यहाँ पे डिओड्राइजिंग फिल्टर भी मिलने वाला है, जिसका बेनिफिट ये है कि फ्रीज़र के सॉरी फ्रिज वाले पार्ट के अंदर किसी भी तरह की कोई स्मेल वगैरह नहीं होगी।
और साइज़ आपके सामने ही है, साइज़ काफ़ी बड़ा सा Samsung ने इसके अंदर दिया है। साथ ही इसके अंदर आपको ये आइस कूल पैड भी मिल जाता है जिसका 12 घंटे का बैकअप है। बाई चांस लाइट नहीं आती है और इन्वर्टर आपका लो है तब भी इसके ऊपर आप जो भी सामान रखोगे वो 12 घंटे तक आपका चिल्ड रहेगा, कूल रहेगा। अब हम बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो प्राइस आपको फ़िलहाल ये अवेलेबल है तरतालीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये का आपको ये रेफ्रिजरेटर मिल जाएगा। इसका जो Purchase Link है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इस रेफ्रिजरेटर को परचेज कर सकते हैं। इससे हमारे चैनल की भी थोड़ी बहुत हेल्प हो जाती है और हमारा चैनल ग्रो करेगा। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नए प्रोडक्ट के नए Demo के साथ। तब तक नेक्स्ट टाइम के लिए ओके, टाटा, बाय बाय।